Hello everyone, I am Naveen Kumar और एक कंपनी जिसका स्टॉक मार्केट में अभी आईपीओ आने ही वाला है, उसकी जो तारीख है वो जारी हो चुकी है। 22 नवंबर से 26 नवंबर के बीच में आईपीओ खुलेगा। 148 का कट ऑफ प्राइस रखा गया और यहाँ पे कंपनी 650 करोड़ रुपीज उठाने का ट्राई कर रही है। अब कंपनी का जो नाम है वो है Enviro Infra Engineers. अभी कंपनी क्या काम करती है उससे पहले थोड़ी सी और बेसिक डिटेल्स की अगर बात लेकर बात कर लेते हैं तो यहाँ पे जो 650 करोड़ उठा रही है उसमें से सिर्फ 572 करोड़ रुपीस ही कंपनी के पास में जा रहे हैं, बाकी 78 crore rupees worth of shares company के प्रमोटर्स यहाँ पर बेच रहे हैं। नेक्स्ट आप देख लेते हैं कि कंपनी के पास में कंपनी की जो वैल्यू लगाई गई है वो कितनी लगाई गई, तो यहाँ पे 2600 करोड़ रुपए, 2600 करोड़ रुपीस की वैल्यू लगाई गई है। तो लगभग ढाई हज़ार करोड़ रुपए काफ़ी अच्छी खासी वैल्यू यहाँ पर लगाई गई है। अब यहाँ पे जो प्रमोटर्स हैं उनके पास में 93% के आसपास में शेयर होल्डिंग थी, मालिकाना हक था कंपनी के अंदर में। आईपीओ के बाद में हमारी कैलकुलेशन के अकॉर्डिंग 70% के आसपास में रह जाने वाली है। तो एक फुल फ्लेज कंपनी आईपीओ लेके आ रही है यहाँ पे, जो कि सेबी के रूट के थ्रू आता है, एक्सचेंज के रूट के थ्रू नहीं आता है। सेबी इसको अलाउ करती है फुल फ्लेज आईपीओ को। तो यहाँ पे 70% इस टाइप की कंपनियों में रह जाना that is very good. Next अब देख लेते हैं कि कंपनी क्या काम करती है। तो कंपनी कंस्ट्रक्शन, ऑपरेशन और मेंटेनेंस का काम करती है। कि जो वाटर से रिलेटेड जो ये प्रोजेक्ट्स होते हैं जो कि गवर्नमेंट द्वारा जारी किए जाते हैं, जिनके अंदर में पहले बिडिंग की जाती है इन कंपनी द्वारा, टेंडर निकलता है, टेंडर निकलता है तो फिर बिडिंग करती हैं कि हम ये वाटर प्रोजेक्ट बनाएंगी। ये जो कंपनी है ये भी उस टाइप की जो बिडिंग करती है, टेंडर निकलता है तो, और फिर वाटर से रिलेटेड जो प्रोजेक्ट्स होते हैं उनको कंप्लीट करके देती है और फिर टेंडर में जितने पैसे मिलने होते हैं वो पैसे कमाती है। अब यहाँ पे जो मेनली ये काम करती है वो वेस्ट वाटर के जो ट्रीटमेंट प्लांट्स होते हैं, वाटर सप्लाई प्रोजेक्ट्स होते हैं, राइट, इस टाइप के मेनली ये काम करती है। जो वाटर का सप्लाई से रिलेटेड या फिर वेस्ट वाटर मैनेजमेंट का जो वो वहाँ पे कंस्ट्रक्शन पूरा करते हैं, सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट जो बनाना वगैरह, वो सब काम कंपनी कंस्ट्रक्शन का काम करती है। साथ में मेंटेनेंस का भी काम करती है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ बना दिया, रख दिया और दे दिया किसी को, नहीं, उसको मेंटेन करने का काम भी यही कंपनी करती है अगर गवर्नमेंट उसको कॉन्ट्रैक्ट देती है मेंटेनेंस का तो, राइट। तो इस टाइप का काम करने वाली ये कंपनी है। अब देख लेते हैं कंपनी पैसे उठाना क्यों चाह रही है, मेन रीजन क्या है। तो पहला रीजन तो इन्होंने यही बता दिया वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट की कंपनी बोली हमारा खर्चा ज़्यादा है, पैसे की जरूरत पड़ रही है। दूसरा कंपनी बता रही है कि हमारी कुछ कुछ सब्सिडरीज हैं उनके अंदर में हमें यहाँ पर जो है इन्वेस्टमेंट करना है, उसके अंदर में पैसा डालना है, बिकॉज उनके जो प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं कुछ उनके अंदर में हमें you know हेल्प करनी है ताकि वो प्रोजेक्ट्स को कोई दिक्कत ना आए, बिना फंड की कोई दिक्कत ना रहे। और साथ में कंपनी के ऊपर कुछ लोन वोन भी हैं तो उनको भी चुकाना है ताकि कंपनी जो है फाइनेंस कॉस्ट के अंदर में पैसा ना खर्च करे, दैट मीन्स कि इंटरेस्ट ना देना पड़े, वो लोन चुका देगी तो कंपनी वो नेट प्रॉफिट जो है मालिकों के लिए बचेगा। साथ में ही कंपनी वाली हम अपना नाम जो है मार्केट में फैलाना चाहते हैं, जिसके लिए हम दूसरी जो कंपनियां छोटी मोटी जो इसी फील्ड में काम करें उनको एक्वायर भी कर लेना चाहते हैं ताकि हम एक बड़े प्लेयर बन जाएं तो that these are very good things जो कि कंपनी को फ्यूचर के अंदर में हेल्प करने वाली हैं। सो दैट्स नाइस. अभी तक तो कोई दिक्कत नहीं यहाँ पर, सब कुछ पॉजिटिव अच्छा अच्छा लग रहा है। नेक्स्ट अब देख लेते हैं थोड़ा सा कंपनी की आरएचपी को रीड करने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे जो कंपनी में प्रमोटर्स कुछ अपने शेयर्स बेच रहे हैं, तो कुछ खास नहीं बेच रहे हैं, जैसे 650 करोड़ का आईपीओ है ये, तो उसमें से सिर्फ 70-80 करोड़ ही कंपनी के जो प्रमोटर्स हैं वो बेच रहे हैं, तो कुछ खास वहाँ पर नहीं बेच रहे हैं, थोड़ा बहुत ही जा रहा है। That's again kind of positive. तो ये कुछ प्रमोटर्स हैं जो भी स्टेक्स बेच रहे हैं थोड़ा थोड़ा खाते के अंदर में, तो सोच रहे हैं कि थोड़ी चांदी, थोड़ा हम भी दिवाली मना लें, काफ़ी दिन हो गए कंपनी स्टार्ट किए हुए। नेक्स्ट अब देख लेते हैं कि कंपनी के अंदर मेन जो करता धरता उनका नाम है संजय जैन, जिनके पास में जो शेयर होल्डिंग थी वो thirty seven percent share holding थी आईपीओ से पहले, आईपीओ के बाद में अच्छी खासी इनके पास में रह जाने वाली है। कंपनी के ऊपर में कोई ज़्यादा कुछ खास केस वगैरह नहीं है, कंपनी के ऊपर नहीं है। टैक्स से रिलेटेड ज़रूर यहाँ पर पंद्रह केसेस जो हैं वो चल रहे हैं टैक्स से रिलेटेड। तो मोस्टली जो अगर कंपनी पाँच सात साल बीत जाते हैं मार्केट में, उस पर केस हो ही जाते हैं टैक्स से रिलेटेड। तो टैक्स डिपार्टमेंट सबसे ज़्यादा तंग करता है कंपनियों को, जीने नहीं देता। अब ये समझ में नहीं आता टैक्स डिपार्टमेंट को कंपनी नहीं जीने देती या टैक्स डिपार्टमेंट कंपनी को नहीं जीने देता, ये समझ के बाहर है। बट जहाँ देखो वहाँ ये टैक्स वाले केसेस तो मिलते ही हैं, चाहे कितनी भी रेप्यूटेड कंपनी क्यों ना हो। नेक्स्ट अब देख लेते हैं कि कंपनी के अंदर में कोई कंटिंजेंट लाइबिलिटी कौन कौन सी है। तो ये कुछ कंटिंजेंट लाइबिलिटीज आपके सामने, तो कि यहाँ पर इतनी ज़्यादा वो नहीं है, कोई ज़्यादा बड़ी चीज़ नहीं देखने को मिल रही है कि यहाँ पे बहुत कंसर्निंग वाली चीज़ हो। अब ध्यान से देखना कि यहाँ पे जो मोस्टली जो फुल फ्लेज आईपीओ जाते हैं उनकी जो आरएचपी होती है उसमें डेटा जो होता है मिलियंस में होता है, बट इस आरएचपी के अंदर में जो डेटा दिया वो मिलियंस में नहीं दिया हुआ, लैक्स में दिया हुआ है। तो अगर ये डेटा अगर आप पढ़ते हैं तो यहाँ पर अगर मिलियंस में डेटा होता तो ये ढाई हज़ार करोड़ रुपए होते, बट ये लैक्स में है तो ये 258 करोड़ रुपीज़ ही है, जो कि कंटिंजेंट लाइबिलिटी है, जो कि कंपनी को अगर नुकसान होने का खतरा होता है, हो सकता है ये नुकसान हो सकता है, वो कंटिंजेंट लाइबिलिटी होती है। अब यहाँ पे कंपनी अगर शुरुआत किस तरीके से तो उसकी अगर बात करते हैं तो 2009 के अंदर में कंपनी बनी थी और उसके बाद में इस टाइप से कंपनी ने माइलस्टोन्स टच किए हैं और यहाँ पर कंपनी 2024 के अंदर में अपना आईपीओ लेके आ रही है। काफ़ी अच्छे खासे प्रोजेक्ट्स कंपनी ने कंप्लीट कर रही, कर चुकी है, कर रही है। ऑनगोइंग प्रोजेक्ट्स भी अच्छे खासे हैं और ऑर्डर बुक भी ठीक ठाक कंपनी के पास में आज के दिन पड़ी हुई है। कंपनी के पास में आज के दिन तीन सब्सिडरीज हैं जिनके थ्रू कंपनी काम करती है। You know location wise companies ने अलग अलग सब्सिडरीज भी बना रखी हैं, अलग अलग, ताकि डिफ्रेंशिएशन किया जा सके बिजनेस के अंदर में। नेक्स्ट कंपनी के यहाँ पे संजय जैन हैं, इनकी ये इन्फॉर्मेशन आपके सामने दी हुई है, जो कि दूसरी जो कंपनी है इनकी सब्सिडरी कंपनीज, उनके अंदर में भी डायरेक्टरशिप यही लोग ही होल्ड करते हैं। इनके पास में एक ठीक ठाक यहाँ पर एक्सपीरियंस देखने को मिल रहा है और ठीक ठाक उम्र इनको इन बिजनेस के अंदर में हो चुकी है और अभी भी ठीक ठाक अच्छी खासी इनकी हेल्थ ठीक ठाक बनी हुई है, तो फ्यूचर में यही मैं कंपनी को you know direction देने वाले हैं। तो अभी तक यहाँ तक लेके आए हैं तो फ्यूचर भी यही बनाने वाले दिख रहे हैं। अब यहाँ से ध्यान रखना कि कंपनी की हमने एक चर्चा करना भूल गए हैं यहाँ पर, जो कि कंपनी की जब शुरुआत हुई थी 2009 के अंदर में, तो इन्होंने इनकॉर्पोरेट 2009 में हुई थी, बट ये ज़रूरी नहीं है कि इन्होंने जो बिज़नेस जो ये कंपनी जो लोग कर रहे हैं, जो बिज़नेस पर्टिकुलरली है, ये 2009 में शुरू हुआ है, नहीं, इन्होंने टेक ओवर किया 2010 के अंदर में एक पार्टनरशिप फर्म जिसका नाम है इन्वायरो इंजीनियर्स। That means कि पहले से एक पार्टनरशिप फर्म चलती आ रही है जो कि सिमिलर सा काम करती है बिजनेस, तो उसी के बिजनेस को टेक ओवर करके इन्होंने प्राइवेट लिमिटेड में कन्वर्ट किया था, राइट। तो ऐसा नहीं है कि 2009 में 10 में स्टार्ट हुआ है, कंपनी पुरानी है। नेक्स्ट अब देख लेते हैं थोड़ा सा कि कंपनी के पास में जो जो लोगोज है, जो नाम यूज़ करती है वो आज के दिन ये दो नाम हैं, ये रजिस्टर्ड है, बाकी जो ये दो नाम हैं ये अभी तक रजिस्टर्ड नहीं, ऑब्जेक्ट हो चुके हैं, इनवायरो और ई आई ई। सो यहाँ पे एक थोड़ा सा कंसर्निंग पॉइंट नजर आता है कि कंपनी का जो मेन नाम है इनवायरो वो अभी तक रजिस्टर्ड नहीं है, राइट। ये कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं जो कंपनी यूज़ करती है अपने as a registered office office या फिर लैंड की तरफ तरीके से। तो ये कंपनी द्वारा ओन्ड है, ये पर्टिकुलर ऑफिस जो है ये रेंटेड पे है, राइट। नेक्स्ट कंपनी के पास में आज के दिन nine hundred thirty nine employees काम कर रहे हैं, दैट्स वेरी गुड। इतनी बड़ी कंपनी के लिए इतने एम्प्लॉयज़ होना इट्स गुड। गवर्नमेंट के जो मोस्टली कंपनी जो प्रोजेक्ट्स कंप्लीट करती है उसमें से ज़्यादातर प्रोजेक्ट जो हैं गवर्नमेंट के ही होते हैं, प्राइवेट के तो यहाँ पर कुछ नहीं होते हैं, राइट। तो गवर्नमेंट प्रोजेक्ट्स ही कंप्लीट। ये कुछ राज्य हैं जिनके अंदर में कंपनी ने जो प्रोजेक्ट्स कंप्लीट किए हैं, मोस्टली जो प्रोजेक्ट्स हैं वो मध्य प्रदेश हैं, बाद में दूसरे नंबर के ऊपर में राजस्थान में है। अब पानी की समस्या है तो राजस्थान तो होना ही होना है, ऐसा मेरा मानना है। काफ़ी लोग कहते हैं अगर पानी के लाइनें बिछाई जाएंगी तो राजस्थान में तो बिछानी ही बिछानी है, वो शायद सबसे ज़्यादा पानी की कमी वहीं पे है। वैसे देखा जाए तो सबसे ज़्यादा पानी की कमी तो हर जगह ही चल रही है आजकल इंडिया के अंदर। राजस्थान तो सिर्फ नाम से ही बदनाम है बेचारा, मैं खुद राजस्थान से इसलिए जानता हूँ। नेक्स्ट अब देख लेते हैं कंपनी के जो प्रोजेक्ट्स देख, अगर यहाँ पे देखने को मिले तो मोस्ट ऑफ द जो रेवेन्यू कंपनी का आ रहा है वो W S S P, that means कि वाटर सप्लाई स्कीम प्रोजेक्ट से आ रहा है, एक जगह से दूसरी जगह पानी पहुंचाने वाला। तो most of the revenue company का उसी, उसी टाइप के जो टेंडर्स मिल रहे हैं उससे आ रहा है पिछले साल के मुकाबले अगर देखा जाए तो। उससे पिछले अगर साल के अगर मुकाबले देखा जाए तो यहाँ पर जो वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स होते हैं वहाँ से कंपनी का मेन रेवेन्यू आया है। और अभी जो एट प्रेजेंट जो इस साल है वो भी वाटर सप्लाई से बेसिकली देखा जाए तो कंपनी का रेवेन्यू जो है वो इन दो मेन सेगमेंट से ज़्यादा आ रहा है, that is treatment plant and water supply scheme. Because ये दोनों आप साथ में ही काम करते हैं। सीधी सी बात है कि अगर पानी सीवरेज तक आएगा तो वो भी सप्लाई का काम करेगा, और सीवरेज से जो ट्रीटमेंट होने के बाद जो पानी वापस सप्लाई करेगा तो वही कंपनी जो ट्रीटमेंट प्लांट बना रही है वही कंपनी सप्लाई वाला चीज़ भी बना दे रही है। So it's kind of basic normal thing. अब ये कुछ प्रो जो प्रोजेक्ट्स हैं जो कंपनी ने कंप्लीट किए हैं उनके बारे में इंफॉर्मेशन यहाँ पर दी हुई है, जिसको आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं।
नेक्स्ट अब कंपनी के पास में आज के दिन जो ऑनगोइंग प्रोजेक्ट्स हैं वो पंद्रह हैं और कंप्लीटेड प्रोजेक्ट्स अट्ठारह हैं। बट यहाँ पर जो मेन चीज़ दिखाने वाली है, जो number of projects these are going on, these are this one E P C, H M, O and M. O and M क्या है? ऑपरेशंस एंड मेंटेनेंस है। बाकी इंजीनियरिंग, प्रोक्योरमेंट एंड कंस्ट्रक्शन। अब ये H and H and M क्या है, आई, आई, मैंने इसका नाम देखा तो था बट मैं अभी भूल रहा हूँ इसका नाम। सो मेनली जो प्रोजेक्ट्स जो चल रहे हैं वो ई पी सी और ओ एंड एम से चल रहे हैं, एच एंड एम से तो एक ही तो प्रोजेक्ट चल रहा है। नेक्स्ट अब देख लेते हैं कि कंपनी की जो ऑर्डर बुक है उसकी अगर बात करते हैं तो वो 1900 करोड़ रुपए की है आज के दिन ऑर्डर बुक, जो कि ऑनगोइंग प्रोजेक्ट्स हैं। ये तो है जो कि ईपीसी से रिलेटेड है। अगर हम लोग ओ एंड एम की बात करें जो मेंटेनेंस से रिलेटेड है, ऑपरेशंस एंड मेंटेनेंस, तो उसकी जो ऑर्डर बुक कंपनी के पास पड़ी है that is 753 crore की। तो जो कंपनी ने खुद की वैल्यू लगाई है उससे ज़्यादा की तो कंपनी के पास में ऑर्डर बुक पड़ी हुई है। दैट्स अगेन उसकी, उसके आसपास की ऑर्डर बुक पड़ी हुई है, मतलब जो वैल्यू लगाई है उसके आसपास की ऑर्डर बुक कंपनी के पास में पड़ी हुई है ऑनगोइंग प्रोजेक्ट्स की। दैट्स अगेन नाइस। अब नेक्स्ट देख लेते हैं एक बार कंपनी की जो बैलेंस शीट है उसके अंदर कितना पैसा कंपनी में आज के दिन लगा हुआ है। तो यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि 812 करोड़ रुपए टोटल लगे हुए हैं, जिसमें से जो इन्वेस्टर्स का पैसा है दैट इज़ 320 करोड़, बाकी जितना ही पैसा कंपनी में लगा हुआ वो उधारी का पैसा है। वह पैसा कहाँ लगा हुआ है मेनली, राइट? तो मेनली पैसा जो है प्लांट में लगा हुआ है, ठीक है, प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट जो कंपनी के ऑफिस वगैरह हैं और भी जो मशीनरी वगैरह कंपनी के पास में उसमें लगा हुआ है। जो मेन पैसा जो दूसरा लगा हुआ वो है 151 करोड़ जो कि अदर फाइनेंशियल एसेट्स हैं, इनकी बात करते हैं कौन से हैं, ये ये वाले सॉरी ये वाले, ये वाले यहाँ पर फिक्स डिपॉजिट कंपनी ने करा रखा है सैंतालीस करोड़ रुपए का, और साथ में यहाँ पर यूपी जल निगम रूरल बरेली से किनको कोई जो है कंसेशन मिलना है इक्यानवे करोड़ रुपए का, तो वह वो भी इन्होंने अपनी बैलेंस शीट में जोड़ रखा है। तो कंसेशन आएगा तो उसको कंपनी बोल रही है कि हमारा 151 करोड़ रुपीस वहाँ लगे हुए हैं आज के दिन। दूसरा कंपनी ने यहाँ पर बैलेंस शीट में दिखा रखा है कि और पैसा कहाँ लगा हुआ है, तो यहाँ पर जो मेन पैसा है वो 315 करोड़ रुपए, that is other financial assets again. तो ये कौन से 315 करोड़ रुपए है, तो ये है अनबिल्ड रेवेन्यू की। कंपनी बोली हमने काम तो कर दिया, अभी तक बिल नहीं फाड़ा है। ये मेरे को समझ में नहीं आता कि इन्होंने अपनी बैलेंस शीट की साइज़ को बढ़ाने के लिए काम कर दिया तो जब बिल फाड़ो तभी बैलेंस शीट में ऐड कर देना, नहीं हमने काम तो कर दिया बट बिल फाड़ेंगे बाद में, बैलेंस शीट में अभी दिखाएंगे। क्यों भाई, बड़ा पैसा मांगे तो बड़ी चीज़ें तो दिखानी पड़ती हैं, you know, बड़ा करके दिखाना पड़ता है चीज़ों को, तो ठीक है। तो यहाँ पर 259 करोड़ रुपीज़ का कंपनी ने काम कर चुकी है, रेवेन्यू अभी बुक नहीं किया है, बिल नहीं फाड़ा है। बाकी अदर्स कैटेगरी में भी इन्होंने ठीक ठाक पैसा 45 करोड़ रुपए डाल रखे हैं। सो ये पैसा जो है ये भी बैलेंस शीट में पड़ा हुआ है। बाकी बैलेंस शीट नॉर्मल नज़र आ रही है, ट्रेड रिसीवेबल्स 112 करोड़ रुपए के, दैट्स नॉर्मल, क्योंकि गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट्स होते हैं, गवर्नमेंट का पेमेंट आजकल तो ठीक टाइम, वैसे गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट्स में भी पैसा जो है टाइम पर आ रहा है आजकल, क्या बात है। मतलब जब से ये जो गवर्नमेंट है अब इन्होंने जो ऑपरेशन जो है डिसेंट्रलाइज ना रख के सेंट्रलाइज कर दिया है, पीएमओ से सारा काम होता है, तब से जो पैसे और प्रोजेक्ट जो हैं वो ठीक ठाक काम कर रहे हैं, टाइम पर पेमेंट भी आ रहा है, सब चीज़ें टाइम पर हो रही हैं। मतलब पुराने ज़माने के मुकाबले अगर देखा जाए तो गवर्नमेंट में काफ़ी सुधार देखने को मिलता है इस टाइप की चीज़ों को अगर देखते हैं तो, रीड करते हैं तो।
बाकी जो पब्लिक ओपिनियंस हैं वो तो चलते रहते हैं, उनकी बात अलग है। दैट्स अब नेक्स्ट अब देख लेते हैं थोड़ा सा कि इनकम जो है वो किस तरीके से काम कर रही है। तो यहाँ पे कंपनी की जो रेवेन्यू है वो कंटिन्यूसली इंक्रीज होता जाए क्योंकि कंपनी के प्रोजेक्ट्स बढ़ते बढ़ते जा रहे हैं। तीन महीने के डेटा के अगर देखते हैं तो यहाँ पे रेवेन्यू 205 करोड़ का, दैट मीन्स कि इसको प्रोजेक्शन बेसिस पे अगर देखते हैं तो लगभग 800-900 करोड़ रुपए का रेवेन्यू इस साल कंपनी 2025 तक मार्च 25 तक कंप्लीट कर लेगी। तो यहाँ पर अगर नेट प्रॉफिट्स की बात करते हैं तो तीन महीने में इन्होंने तीस करोड़ रुपए कमा लिए हैं। तो बारह तो लगभग लगभग ये एक सौ एक सौ तीस, एक सौ चालीस करोड़ रुपए के एक सौ तीस करोड़ रुपए के आसपास इस साल कमा लेंगे, एक सौ तीस, एक सौ चालीस करोड़ रुपए के आसपास में। Now that is very good because जिस टाइप से प्रोजेक्शन चल रहा है उस टाइप से तो कमा तो लेनी चाहिए। एक सौ तीस, एक सौ चालीस करोड़ रुपए। तो उसको अगर हम लोग पिछ इस फॉरवर्ड बेसिस पर ना देखते हुए हम लोग जो करंट बेसिस है उसके हिसाब से अगर पी रेशियो को निकालते हैं तो कि 108 करोड़ रुपए उन्होंने पिछले साल कमाए हैं। तो जो इन्होंने वैल्यू निकाली लगाई है अपनी दैट इज़ छब्बीस सौ करोड़ रुपए। तो इसके हिसाब से जो पी रेशियो निकल के आ रहा है उसकी अगर हम लोग एक बार बात कर लेते हैं, राइट, छब्बीस सौ करोड़, ताकि इसको हम कंपेयर भी कर पाएँ दूसरी कंपनियों के साथ में जो कि ऑलरेडी लिस्टेड कंपनी है, तो हमें एक अच्छी वैल्यू मिल जाएगी देखने को कि ये वैल्यू है या नहीं। तो 24 का पी रेशियो निकल गया पिछले साल के मुकाबले, और अगर हम फॉरवर्ड पी जो 130 के हिसाब से भी अगर निकाल के देखते हैं तो 20 का पी रेशियो निकल के आ रहा है। दैट्स ग्रेट. अब इसी के साथ में हम लोग पीबी रेशियो भी निकाल लेते हैं, फिर साथ में एक बार कंपेयर कर लेंगे इसको। तो कंपनी पैसा उठा रही है, टोटल पी रेशियो तो हो गया बीस से चौबीस के बीच का, और यहाँ पर वैल्यू जो कंपनी उठा रही है that is five seventy two crore rupees. Net worth जो कंपनी के आज के दिन चल रही है that is three hundred crore rupees. So six hundred plus three hundred तो नाइन हंड्रेड करोड़ के आसपास का कंपनी का नेटवर्थ जो है वो हो जाएगा। वैल्यू लगाइए इतनी तो नौ अठारह नौ तीस सत्ताईस, तो लगभग टू पॉइंट कितनी वैल्यू इतनी लगाई है, हाँ ठीक है, नौ दो तीन, मतलब थ्री का पीबी रेशियो निकल के आता है। जिसको अगर कंपेयर करके देखते हैं तो यहाँ पर जो मेन पहली कंपनी नज़र आती है वो है विष्णु प्रकाश आर पुंगलिया, सेम सा ही काम करती है ये कंपनी। वाटेक वाबाग, इसका जो पी रेशियो है वो फोर्टी का है, इसका कंपनी का ट्वेंटी सेवन का है। तो इन दोनों के मुकाबले कंपनी अच्छी कमाई कर रही है। दूसरी कंपनी देखते हैं आयन एक्सचेंज, ये भी सिमिलर सा काम करती है, इसका पी रेशियो फोर्टी थ्री का है और इसका जो है ट्वेंटी फोर का है ई एम एस का। तो अगर आप देखते हैं तो ये भी same water treatment sewerage plant है, ये सेम सा ही काम है। तो पीबी रेशियो की अगर बात करते हैं तो ये फोर का है, इसका एट का है, इसका फाइव का और इसका फोर का। तो इन सभी के मुकाबले कंपनी का पीबी रेशियो भी अच्छा है और पीई रेशियो भी अच्छा है, राइट। अब यहाँ पे इन कंपनियों के अंदर में मैं जो कंपेयर इसको ठीक से कर पा रही है वो है वाटेक वाबाग और साथ में E M S ion exchange, sorry E M S नहीं आयन एक्सचेंज। क्यों इनकी बात कर रहा हूँ, बिकॉज विकास आर पुंगलिया का अगर हम लोग रेवेन्यू के हिसाब से नेट प्रॉफिट्स देखते हैं तो यहाँ पे चौदह सौ करोड़ रुपये का रेवेन्यू जनरेट किया था, जिसके मुकाबले कंपनी एक सौ बाईस करोड़ रुपए कंपनी ने कमाए हैं। जो कि अगर हम लोग यहाँ पर देखते हैं तो कंपनी लगभग सात आठ नौ परसेंट के आसपास का नेट प्रॉफिट निकाल पा रही है रेवेन्यू के मुकाबले। बट जो अपने जो आईपीओ लेके आ रही है कंपनी ये लगभग रेवेन्यू जो है seventy seven hundred thirty eight crore में से नेट प्रॉफिट एक सौ दस करोड़ रुपए निकाले हैं इन्होंने, जो कि देखा जाए तो लगभग चौदह पंद्रह परसेंट के आसपास में निकाले हैं। इसी तरीके से अगर हम लोग वाटेक वाबाग को देखते हैं तो इसने किस तरीके से रेवेन्यू निकाला है, तो इन्होंने भी जो रेवेन्यू जितना जनरेट किया है उसके मुकाबले जो नेट प्रॉफिट निकाले हैं वो अगेन बारह तेरह परसेंट के आसपास में निकाले हैं। तो ये कंपनी के जो रेवेन्यूज़ से नेट प्रॉफिट निकाल पा रही है वो अपने जो आईपीओ लेके आ रही कंपनी उसके साथ में ज़्यादा कंपेरेटिवली सही बैठ रही है। तो उनका जो पी रेशियो है जिनके साथ में सही बैठ रही है, उनका जो पी रेशियो फोर्टी का है और अपनी वाली का आधे के पी के आसपास में फॉरवर्ड पी निकल के आ रहा है। That means कि यहाँ से जो कंपनी का स्टॉक प्राइस है वो लगभग सिक्सटी टू हंड्रेड परसेंट के आसपास में जाना चाहिए, जितनी मार्केट में ऑलरेडी लिस्टेड कंपनियों को वैल्यू मिली है उसके हिसाब से, राइट। जो कंपेरेटिवली अगर हम लोग देखते हैं तो, बट यहाँ पे मार्केट में भी क्या थोड़ी सी गिरावट का माहौल चल रहा है, तो अगर ये कंपनियाँ मार्केट में नीचे आती हैं तो स्टिल ये जो कंपनी आईपीओ लेके आ रही है इसमें एक अगर उन कंपनियों में ना इन्वेस्टमेंट करके इसमें अगर इन्वेस्ट करते हैं तो एक अपर हैंड रहेगा कि हम ऑलरेडी सस्ते में लगा रहे हैं उनके कंपेरिजन में। तो ये वाला थोड़ा सा है, तो थोड़ा ऊपर जाने की इसकी ज़्यादा उम्मीदें नज़र आ रही हैं, यहाँ से ऊपर की उम्मीदें ज़्यादा नज़र। लिस्टिंग गेन्स की अगर बात करते हैं तो अभी क्या है कि मार्केट का गिरावट का माहौल है तो थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है, बट एक बार को अगर मार्केट में सुधार आना स्टार्ट होता है तो ये कंपनियां आपस में मैचिंग के ऊपर में, मतलब सिमिलर से लेवल के ऊपर में जाने की ज़रूर कोशिश करती हैं एक बार को, तब ये कंपनी का स्टॉक ऊपर जाना चालू कर सकता है। So my from my side longer term में अच्छी लगती दिख रही है और शॉर्टर टर्म में भी मुझे पर्सनली अच्छी दिख रही है, because this is my personal advice, advice नहीं है, पर्सनल फीलिंग है ऐसी, बाकी एडवाइस आपकी डिफर कर सकती है, तो आप एक बार फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछ लें और, और अपनी रिसर्च कर लें, उसके बाद में डिसीजन लें। That's all. और फिर मिलते हैं इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए सी you tomorrow.